भगवत गीता यानी भगवान द्वारा गाया गया गीत। हिंदुओं के मुख्य धर्म ग्रंथ भगवत गीता की आज जयंती है। इस जयंती के संबंध में यह प्रचलित है कि इसी दिन Kurukshetra के मैदान में भगवान Shri Krishna ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। 3 दिसंबर 2022 को पड़ने वाली यह जयंती गीता की पाँच हजार एक सौ उनसठवीं वर्षगांठ है। सनातन धर्म के लोग इस जयंती को एक पर्व की तरह मनाते हैं। इस दिन हरियाणा के Kurukshetra में एक भव्य मेला भी लगता है। आइए अब जानते हैं कि हमारा यह महान ग्रंथ क्यों इतना महत्वपूर्ण है कि संत ज्ञानेश्वर, लोकमान्य तिलक, राधा कृष्णन व कई विद्वजनों ने इस पर टीका लिखी। संस्कृत में लिखे इस ग्रंथ के 18 अध्याय का साक्षी Kurukshetra का मैदान है, जहां सबसे बड़े धर्म युद्ध की रणभूमि में Shri Krishna ने अर्जुन को उपदेश दिया। गीता के 700 श्लोक धर्म, शक्ति, कर्म, सांख्य, ध्यान, त्याग, क्रिया, ज्ञान, आत्मा के विशिष्ट योग व मुक्ति के संपूर्ण व्याख्या करते हैं। जब जीवन मूल्यों का पतन अपने चरम पर था, तब मनुष्य जाति के कल्याण के लिए भगवान Shri Krishna ने गीता का उपदेश दिया। यह ग्रंथ ईश्वर द्वारा प्रदत्त जन कल्याण की एक धरोहर है। गीता में Shri Krishna अर्जुन को यह बताते हैं कि मैं ही हूँ जो सृष्टि के आदि से अंत तक सदा रहूँगा। सभी जीव मुझ में हैं और मैं सभी जीवों में हूँ। सभी इंद्रियों द्वारा जैसे सूंघना, चखना, देखना, स्पर्श, यह सब मेरे द्वारा ही है। सर्वव्यापी ईश्वर पग पग पर आत्मा की मीमांसा करते हैं। यह पुस्तक पूजा पद्धति नहीं बताती, अपितु आपके चित्त में समाने वाली अद्भुत दर्शन है। गीता न केवल आपको सफलता अपितु जीवन में सकारात्मकता, व्यक्तित्व निर्माण, मेहनत, सही समय पर निर्णय लेने की क्षमता, स्वयं का अस्तित्व, जीवन जीने का सलीका से लेकर आहार विहार के उचित अनुचित का भेद बताती है। यह ब्रह्मांड कैसे बना? क्या सच में ईश्वर है? अगर है तो कहाँ है? पूर्व जन्म की अवधारणा हो या मृत्यु के उपरांत हमारे साथ क्या होता है, सब समाहित है इस धर्म ग्रंथ में। आखिर क्या है इस भगवत गीता में? तो जानते हैं भगवत गीता का अर्थ। भगवत का अर्थ होता है भगवान, वह गीता का मतलब होता है गीत, एक ऐसा गीत जिसे स्वयं भगवान ने गाया हो।
हमारे कर्म में बाधा क्या है? मोह से हम कैसे बच सकते हैं? गीता का दूसरा अध्याय बताता है कि भावना पर नियंत्रण, आत्मा, मृत्यु, पुनर्जन्म, निर्णय लेने की क्षमता व क्रोध का मूल क्या है। गीता के दूसरे अध्याय में ही Shri Krishna अर्जुन को चेतावनी देते हुए कहते हैं, या तो युद्ध में मारे जाकर स्वर्ग को प्राप्त होगे अथवा जीतकर पृथ्वी के राज्य को भोगोगे। तुम निश्चित करके युद्ध करने के लिए खड़े हो जाओ। इसे वर्तमान संदर्भ में इस आशय से जोड़ सकते हैं कि हम जो भी काम करें जी जान से करें। आपकी सफलता में आपकी शिक्षा, आपकी मेहनत, आपकी ईमानदारी और योग, इन सब का साथ लेकर आगे बढ़ना होगा। कर्म करने और केवल परमात्मा में भरोसा रखने का संदेश देने वाली गीता व्यक्ति को श्रद्धा व समर्पण सिखाती है। यह उद्धार का सुगम उपाय है। महाभारत के समर में युद्धरत सभी हैं, पर संशय केवल और केवल अर्जुन को है। वह Shri Krishna के स्नेही भी हैं। अर्जुन कहते हैं कि कुल धर्म तो सनातन है, युद्ध से सनातन धर्म का लोप होगा, वर्ण संकर पैदा होंगे। इस पर Shri Krishna कहते हैं, अर्जुन, यहाँ तुम्हें अज्ञान क्यों हो गया? सन्मार्ग पर जो दृढ़तापूर्वक चलता है वही योद्धा है। भगवत गीता में ईश्वर, जीव, प्रकृति, काल तथा कर्म, इन सब की व्याख्या हुई। अठारह अध्याय में वर्णित गीता सत्रह अध्याय तक संपूर्ण हो जाती है। अठारह अध्याय सारे उपदेश का सारांश है। भगवत गीता बताती है कि Shri Krishna की शरणागति सर्वसिद्धि है। वास्तविक सत्य भगवान Shri Krishna ही है। सारांश यह है कि भगवत गीता दिव्य साहित्य है जिसको अध्ययन पूर्वक पढ़ना चाहिए। यदि कोई भगवत गीता को निष्ठा व गंभीरता के साथ पढ़ता है तो भगवान की कृपा से उसके सारे पूर्व दुष्कर्मों के फलों का प्रभाव नहीं पड़ता। भगवत गीता को निजी स्वार्थ से प्रेरित हुए बिना यदि कोई समझता है तो वह समस्त शास्त्रों के अध्ययन को पीछे छोड़ देता है। भगवत गीता में जो बताते हैं वह कहीं भी अन्यत्र उपलब्ध नहीं है। यही गीता का वैशिष्ट्य है। गीता के दर्शन की प्रस्तुति वैदिक युग में पवित्र Kurukshetra के युद्ध स्थल से हुई। भगवान द्वारा भगवत गीता का प्रवचन तब किया गया जब वह इस लोक में उपस्थित थे। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय को चरितार्थ करती गीता ही एक ऐसा ग्रंथ है जिसकी जयंती मनाई जाती है।